Bombay high court ने Fake Encounter case में Encounter Specialist रहे Pradeep Sharma को उम्र कैद की सजा सुनाई है, ये खबर है। अब हम आपको ये जो मामला है 2006 का है, lakhan bhaiya encounter case, जो कि Fake Encounter है ऐसा Court ने कहा है, और Pradeep Sharma को उम्र कैद की सजा सुनाई है, इस मामले में दोषी पाया है। मामला क्या है, जो पूरा केस है, किसे, किस केस को Court ने Fake Encounter बताया है उस पर बात करेंगे। वाशी के रहने वाले थे लखन, जो लखन भैया उनका उर्फ कहा जाता था लखन भैया, हालांकि उनका नाम जो था नाम रामनारायण गुप्ता था, वाशी के रहने वाले थे मुंबई के। वो एक पूर्व गैंगस्टर भी, गैंगस्टर भी थे। उनका अपहरण पहले कर लिया जाता है, उसके बाद 11 नवंबर 2006 को पुलिस Encounter में उसकी हत्या कर दी जाती है। इसके बाद होता क्या है, एसआईटी बैठती है, जांच होती है। एसआईटी ने आरोप लगाया कि जो इंस्पेक्टर हैं, वरिष्ठ इंस्पेक्टर Pradeep Sharma, इस टीम का नेतृत्व कर रहे थे और जो Encounter था वो Fake Encounter था, क्योंकि जो लखन भैया के प्रतिद्वंदी जो business पार्टनर से, उनसे मिलकर Pradeep Sharma ने साजिश रची और लखन भैया को परेशान किया। उसके बाद Encounter हुए। हालांकि केस चला, जुलाई 2013 में मुख्य आरोपी Pradeep Sharma को बरी कर दिया गया। उसके बाद इस दौरान तीन पुलिसकर्मी, इंस्पेक्टर प्रदीप सूर्यवंशी, दिलीप पलांडे और कांस्टेबल तनाजी देसाई को इस मामले में दोषी ठहराया गया था। इसके अलावा बाकी 18 आरोपियों को Encounter के लिए उकसाने के मामले में दोषी ठहराया गया था। ट्रायल Court में मामला पहुंचा, ट्रायल Court ने बरी कर दिया Pradeep Sharma को और कहा कि जो मुख्य रिपोर्ट थी, बैलिस्टिक रिपोर्ट, उससे विश्वास नहीं हो रहा है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं दिखाया गया है कि लखन भैया की जो गो-, सर पर गोली लगी थी वो Pradeep Sharma की बंदूक से चली थी। ये ट्रायल Court का कहना था। इसके बाद ट्रायल Court ने उन्हें बरी कर दिया। अब इस मामले में Bombay High Court ने Pradeep Sharma को उम्र कैद की सजा सुनाई है और कहा है कि ये Fake Encounter था, ये साबित होता है सबूतों को देखने से। आगे भी हम आपको अपडेट देते रहेंगे, देखते रहिए India.com। शुक्रिया।